एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक AstroSage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन ज्योतिष यूट्यूब चैनल AstroSage tv पर। हर दिन की तरह मैं नेहा राजपूत आपके सामने हाजिर हूं लेकर दैनिक राशिफल। इस वीडियो में बात करेंगे चौदह मार्च के बारे में और जानेंगे कैसा बीतेगा आपका आज का दिन, क्या कुछ होगा आपके साथ खास। हमारा यह वीडियो लाने का मकसद यही होता है कि आप जो है इस वीडियो के माध्यम से ये जाने कि ग्रह नक्षत्र आपके आज के दिन के लिए क्या कह रहे हैं और उस अकॉर्डिंग आप अपने दिन की जो है प्लानिंग करें, उस तरीके से वो चीजें ज्योतिषीय उपाय इस्तेमाल करें, हमारे द्वारा बताए गए चीजों को इस्तेमाल करें और अपने दिन को बेहतर बना सके। अगर कोई परेशानी आ रही है तो उसको किस तरीके से आपको सॉल्व करना है, ये सारी जानकारियां आपको मिलती हैं हमारे इस वीडियो में। फिलहाल शुरू करते हैं राशिफल की। पंचांग से बात करें तो शनिवार का राशिफल है। चैत्र माह में कृष्ण पक्ष की जो है षष्ठी तिथि है, जो अगले दिन यानी पंद्रह मार्च को प्रातः चार बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। शुभ समय जिसे हम अभिजीत मुहूर्त कहते हैं उसकी बात करें तो आज बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक शुभ मुहूर्त है। राहु काल यानी अशुभ समय की बात की जाए तो प्रातः नौ बजकर इकतीस मिनट से ग्यारह बजे तक राहु काल चलेगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में है, तो यदि आप इस दिशा में यात्रा कर रहे हैं तो इससे बचना है और कोई भी शुभ कार्य इस दिशा की तरफ आपको मुख रखकर नहीं करना है। सबसे पहले आज अगर व्रत की बात करें तो आज है मीन संक्रांति। मीन संक्रांति का मतलब क्या होता है ये जान लेते हैं पहले। सूर्य के एक राशि से दूसरे राशि में गोचर करने को कहते हैं संक्रांति। संक्रांति एक सौर घटना होती है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार पूरे वर्ष में प्रायः जो है बारह संक्रांतियां होती हैं और प्रत्येक संक्रांति का अपना अलग महत्व होता है। शास्त्रों में संक्रांति की तिथि और समय को बहुत महत्व दिया गया है। तो मतलब जब सूर्य एक राशि से दूसरे राशि में जब चली जाती है तो उसको कहते हैं संक्रांति। तो अभी सूर्य जो है आज मीन राशि में जाने वाली है, सबसे आखिरी राशि में, और उसी का प्रभाव आप सभी बारह राशि के जातकों पर देखने को भी मिलेगा। ये जो राशिफल है उसमें भी हमने इस सूर्य के गोचर को भी चंद्र के साथ साथ इंक्लूड किया हुआ है। तब आपको बताएंगे हम कि आज का दिन किस तरीके से हर मामलों में गुजरेगा। फिलहाल शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे मेष वालों की। कुदरत से जो है आपको मिला है आत्मविश्वास और तेज दिमाग, यानी इस राशि के लोग जो होते हैं तेज दिमाग वाले होते हैं, आत्मविश्वासी होते हैं, इसीलिए इसका भरपूर इस्तेमाल कीजिए। किसी करीबी दोस्त की मदद से आज कुछ कारोबारियों को अच्छा खासा धन लाभ होने की संभावना है। यह धन आपकी कई परेशानियों को आज दूर कर सकता है। अच्छा दिन रहेगा। आप सभी के ध्यान को अपनी तरफ खींचेंगे। आपके सामने चुनने के लिए बहुत सारी चीजें होंगी और आपके सामने समस्या यह होगी कि किससे पहले चुना जाए। आज आपको महसूस होगा कि आपका महबूब आपसे कितना प्यार करता है। खाली समय का सदुपयोग होना चाहिए, लेकिन आज आप जो है इस समय का दुरुपयोग करेंगे और इस वजह से आपका मूड भी खराब होगा।
शादी के बाद वैवाहिक जीवन में प्यार सुनने में मुश्किल जरूर लगता है, लेकिन आप आज महसूस करेंगे कि यह मुमकिन है। मीडिया फील्ड से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। उपाय की बात करें तो सलाह देना चाहेंगे कि आज मांस मदिरा आदि का त्याग करें। शुभ अंक है आठ और शुभ रंग है काला और नीला। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी वृषभ राशि की। जो समस्याएं आपको परेशान कर रही हैं उन्हें हल करने के लिए होशियारी, चतुरता और कूटनीति के दाव पेचों की जरूरत है। आज आपको भाई बहनों से आर्थिक मदद मिल सकती है, वो आपसे आर्थिक मदद मांग सकते हैं और उनकी मदद करके आप खुद को आर्थिक दबाव में पाएंगे। हालांकि स्थिति जल्द ही सुधर जाएगी। किसी दूर के रिश्तेदार के यहाँ से अचानक आई कोई अच्छी खबर पूरे परिवार के लिए रोमांचक रहने वाली है। आज रोमानियत का मौसम जरा खराब लगता है क्योंकि आपका साथी आपसे कुछ ज्यादा ही अपेक्षा करेगा। शहर से बाहर यात्रा ज्यादा आरामदेह नहीं रहेगी, लेकिन आवश्यक जान पहचान बनाने के लिहाज से फायदेमंद साबित होगी। चीजें आपकी इच्छा के मुताबिक आज नहीं चलेंगी, लेकिन अपने हमदम के साथ आप अच्छा समय गुजारेंगे। दोस्तों के साथ फोन पर गपशप से बढ़िया और क्या हो सकता है, इससे आपकी उब भी दूर होगी। उपाय के तौर पर आज के दिन क्या करना है, काले रंग के कुत्ते का को भोजन कराना है आपको। शुभ अंक है सात और शुभ रंग है क्रीम और सफेद। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से चार स्टार। अब बारी मिथुन राशि की। आज आपको कई दिक्कतों और मतभेदों का सामना करना पड़ सकता है, जिस वजह से आप झुंझलाहट और बेचैनी महसूस करेंगे। तंग आर्थिक हालात के चलते कोई अहम काम बीच में अटक सकता है। वहीं किसी दूर के रिश्तेदार के यहाँ से अचानक आया कोई संदेश पूरे परिवार के लिए रोमांचक रहेगा। आपका प्रिय आज रोमांटिक मूड में होगा। वहीं बिना किसी पूर्व सूचना के आज आपका कोई रिश्तेदार आपके घर पधार सकता है, जिसकी वजह से आपका कीमती समय उनकी खातिरदारी में जाया हो सकता है। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्किलों को आसानी से हल कर सकते हैं। छुट्टी जाया हो गई, इस पर सोचने के बजाय बाकी बचे दिन को आप किस प्रकार बेहतर बना सकते हैं इस पर विचार करें। उपाय की बात करें तो सलाह देना चाहेंगे कि आज के दिन शराब और सिगरेट आदि जैसी कोई भी चीज अगर आपको नशे की आदत है तो उसका त्याग करें। शुभ अंक है पांच और शुभ रंग है हरा और फिरोजी। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। दोस्तों, मीन संक्रांति है आज, यानी सूर्य ग्रह जो है मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। सूर्य हर महीने अपना स्थान बदलकर एक राशि से दूसरी राशि में चले जाते हैं। सूर्य के हर महीने राशि परिवर्तन करने की प्रक्रिया को ही संक्रांति कहते हैं। हिंदू धर्म में संक्रांति का समय जो है बहुत पुण्यकारी माना गया है। संक्रांति के दिन पितृतर्पण, दान, धर्म और स्नान आदि करने से काफी जो है इसका महत्व है। इस वैदिक उत्सव को भारत के कई इलाकों में बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। भारत के कुछ राज्यों जैसे कि आंध्र प्रदेश, ओडिशा, कर्नाटक, केरल, गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब और महाराष्ट्र में संक्रांति के दिन को साल के आरंभ के तौर पर माना जाता है, जबकि बंगाल और असम जैसे कुछ जगहों पर संक्रांति के दिन को साल की समाप्ति की तरह माना जाता है। और भी बातें करेंगे संक्रांति से जुड़ी हुई, फिलहाल शुरू करते हैं फिर से राशिफल।
कर्क राशि वालों की बारी है। जीवन साथी की सेहत को ठीक तरह से ध्यान दिए जाने और देखभाल की जरूरत है। यदि आप शादीशुदा हैं तो आज आप अपने बच्चे का विशेष ख्याल रखें, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते तो उनकी तबीयत बिगड़ सकती है और आप उनके स्वास्थ्य पर काफी पैसा आपको खर्चा करना पड़ सकता है। आपको अपना बाकी वक्त बच्चों के साथ गुजारना चाहिए, चाहे इसके लिए आपको कोई खास ही काम क्यों ना करना पड़े। आपके दिल की धड़कनें आज आपके प्रिय के साथ कुछ ऐसे चलेंगी कि आज आपके जीवन में प्यार का संगीत बज उठेगा। जीवन के कई अहम मुद्दों पर आप घर वालों के साथ बात जो है बैठकर कर सकते हैं। आज आपकी बातें घर वालों को परेशान कर सकती हैं, लेकिन इन बातों का हल अवश्य निकलेगा। आपका जीवन साथी आपको प्यार का एहसास देना चाहता है, उसकी मदद करें। परिवार के किसी सदस्य के साथ कहा सुनी के चलते माहौल थोड़ा बोझिल हो सकता है, लेकिन यदि आप स्वयं को शांत रखें और धैर्य से काम लें तो सबका मूड बढ़िया कर सकते हैं। उपाय के तौर पर सलाह देंगे कि चांदी के चम्मच से या चांदी की कोई चीज आज जरूर इस्तेमाल में लाएं। शुभ अंक है नौ और शुभ रंग है लाल और मैरून। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी सिंह राशि की। आपकी इच्छाओं और महत्वाकांक्षाओं पर डर का साया पड़ सकता है। इसका सामना करने के लिए आपको उपयुक्त सलाह की जरूरत है। आप पैसा बना सकते हैं बशर्ते अपनी जमा पूंजी पारंपरिक तौर पर निवेश करें तो। अपने परिवार की भलाई के लिए मेहनत करें। आपके कामों के पीछे प्यार और दूरदृष्टि की भावना होनी चाहिए, न कि लालच का जहर। काम के दबाव के चलते मानसिक उथल पुथल और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं दिन के उत्तरार्ध में ज्यादा तनाव न लें और आराम करें। इस राशि के जातक आज खाली वक्त में रचनात्मक काम करने का प्लान तो बनाएंगे, लेकिन उनका यह प्लान पूरा नहीं हो पाएगा। आपको अपने जीवन साथी का आज सख्त और रूखा पहलू भी देखने को मिल सकता है, जिसके चलते आप असहज महसूस करेंगे। अपने घर से बाहर निकलते समय अपने जरूरी सामान को एक बार जरूर देख लें। उपाय के तौर पर सलाह देना चाहेंगे कि कुत्ते को रोटी खिलाएं। शुभ अंक के साथ और शुभ रंग है क्रीम और सफेद। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी कन्या राशि की। ख्याली पुलाव पकाने में वक्त जाया ना करें। सार्थक कामों में लगाने के लिए अपनी ऊर्जा को बचा कर रखें। अगर आप घर से बाहर रहकर जॉब या पढ़ाई करते हैं तो लोगों से दूर रहना सीखें जो आपका धन और समय दोनों बर्बाद करते हैं। दोस्त और जीवन साथी आपके लिए सुकून और खुशी लेकर आएंगे, नहीं तो आपका जो दिन है बुझा बुझा और भाग दौड़ भरा रहेगा। आपके प्रेम की राह एक खूबसूरत मोड़ ले सकती है। आज आपको पता चलेगा कि फिजाओं में जब प्यार घुलता है तो कैसा महसूस होता है। यात्रा के मौकों को हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। रिश्ते ऊपर स्वर्ग में बनते हैं और आपका जीवन साथी आज यह साबित कर सकता है। आज आप कुछ समय के लिए अपने व्यक्तित्व को निखारने में भी लगा सकते हैं, क्योंकि आकर्षक व्यक्तित्व का आत्मनिर्माण में अहम योगदान होता है। उपाय के तौर पर आज के दिन हरे रंग की कांच की बोतल में पानी भरकर धूप में रखें और उस जल से स्नान करें। शुभ अंक है छह और शुभ रंग है पारदर्शी और गुलाबी। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि आज है संकष्टी चतुर्थी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बारह राशियां होती हैं, जिन्हें मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन के नाम से जाना जाता है। जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि विभिन्न राशियों में सूर्य के प्रवेश को ही संक्रांति कहा जाता है। सूर्य बारी बारी से इन सभी बारह राशियों से होकर गुजरता है। वैसे तो सूर्य का इन सभी राशियों से होकर गुजरना शुभ माना जाता है, तो इसीलिए इस दिन को जो है संक्रांति के तौर पे लोग मनाते हैं। बात करते हैं अब तुला राशि के जातकों की। किसी भी तरह के द्वंद्व या विरोध से बचें, क्योंकि आपकी सेहत पर इसका बुरा असर होगा। पैसे कमाने के नए मौके मुनाफा देंगे। वहीं वैवाहिक बंधन में बंधने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अपने दोस्तों से बहुत लंबे समय बाद मिलने का ख्याल आपके दिल की धड़कन को बढ़ा सकता है। काम को समय पर निपटाकर जल्दी घर जाना आज आपके लिए अच्छा रहेगा। इससे आपके परिवार वालों को भी खुशी मिलेगी और आप भी तरोताजा महसूस करेंगे। वैवाहिक जीवन के लिए विशेष दिन है। अपने जीवन साथी को बताएं कि आप उनसे कितना प्रेम करते हैं। लोगों से दूरी बनाना कई बार जरूरी होता है, लेकिन उन लोगों से दूरी ना बनाएं जो आपके शुभ चिंतक हैं। उपाय की बात करें तो सलाह देना चाहेंगे कि आज पक्षियों को सतनाजा डालें। शुभ अंक है आठ और शुभ रंग है काला और नीला। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी वृश्चिक राशि की। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात आपका मन खुश कर देगी। आज निवेश के जो नए अवसर आपकी ओर आए उन पर विचार करें, लेकिन धन तभी लगाएं जब आप उन योजनाओं का भली भांति अध्ययन कर लें। कुछ लोगों के लिए परिवार में नए का आना जश्न और उल्लास के पल लेकर आएगा। अपने साथी के साथ बाहर जाते वक्त ठीक तरह से व्यवहार करें। दूसरों को राजी करने की आपकी प्रतिभा आपको काफी फायदा पहुंचा सकती है। आज किसी के प्रभाव में आकर आपका जीवन साथी आपसे झगड़ सकता है, लेकिन प्यार और सद्भाव से मामला सुलझ जाएगा। बिना किसी को बताए आज आप घर में छोटी मोटी पार्टी भी रख सकते हैं। उपाय के तौर पर आज के दिन किसी को हरे रंग के कपड़े गिफ्ट में दें, किसी करीबी को। शुभ अंक है एक और शुभ रंग है नारंगी और सुनहरा। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है धनु राशि की। गाड़ी चलाते समय सावधान रहें, खासतौर पर मोड़ पर, नहीं तो किसी और की गलती का खामियाजा आपको भुगतना पड़ सकता है। आज किसी विपरीत लिंगी की मदद से आपको कारोबार या नौकरी में आर्थिक लाभ होने की भी संभावना है। कोई ऐसा जिसके साथ आप रहते हैं आपके लापरवाह और अनिश्चित बर्ताव की वजह से चिढ़ सकता है। अपने दिल की बात जाहिर करके आप खुद को काफी हल्का और रोमांचित महसूस करेंगे। मौज मस्ती के लिए घूमना संतोषजनक रहेगा। वहीं कोई पुराना दोस्त आपके साथ आपके जीवन साथी के पुराने यादगार किस्से लेकर आ सकता है। अपने जीवन साथी के साथ एक कैंडल लाइट डिनर आपके हफ्ते भर की थकान को दूर कर सकता है। उपाय के तौर पर आज के दिन सूर्योदय के समय धूप स्नान करें, यानी पंद्रह से बीस मिनट तक धूप में बैठें। दोस्तों, बताया हमने आपको कि आज है संक्रांति। अगर देखा जाए तो संक्रांति का संबंध कृषि, प्रकृति और ऋतु परिवर्तन से भी है। सूर्यदेव को प्रकृति के कारक के तौर पर जाना जाता है, इसलिए संक्रांति के दिन इनकी पूजा की जाती है। शास्त्रों में सूर्य देवता को जो है समस्त भौतिक और अभौतिक तत्वों का की आत्मा माना गया है। ऋतु परिवर्तन और जलवायु के कुछ महत्वपूर्ण बदलाव इनकी स्थिति के अनुसार होते हैं। न केवल ऋतु बदलाव बल्कि धरती पर जो अन्न पैदा होती है और जिससे जीव समुदाय का भरण पोषण होता है, यह सब सूर्य के कारण ही संपन्न होता है।
संक्रांति के दिन पूजा अर्चना करने के बाद गुड़ और तिल का प्रसाद बांटा जाता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, संक्रांति एक शुभ दिन है। पूर्णिमा, एकादशी आदि जैसे शुभ दिनों की तरह ही संक्रांति का दिन जो है वो उसकी भी बहुत मान्यता है। इसीलिए इस दिन कुछ लोग पूजा पाठ आदि भी करते हैं। मत्स्य पुराण में संक्रांति के व्रत का वर्णन भी किया गया है। अब बारी मकर राशि की। दोस्तों के साथ शाम सुखद रहेगी, लेकिन ज्यादा खाने और मदिरा पान से बचें। तंग आर्थिक हालात के चलते कोई अहम काम आपका बीच में अटक सकता है। अगर आप पार्टी करने की सोच रहे हैं तो अपने दोस्तों को बुलाएं, ऐसे कई लोग होंगे जो आपका उत्साह बढ़ाएंगे। आज आपके दिल की धड़कनें अपने प्रिय के साथ ताल से ताल मालूम मिलाते हुए मालूम होंगी। जी हाँ, यह प्यार का खुमार है। आज आप अपना खाली समय अपनी माता की सेवा में बिताना चाहेंगे, लेकिन ऐन मौके पर किसी काम के आ जाने की वजह से ऐसा हो नहीं पाएगा, जिससे आपको परेशानी होगी। जीवन साथी से निकटता आज आपको खुशी देगी। जिंदगी का स्वाद तो स्वादिष्ट भोजन करने में ही है। यह बात आज आपके जुबान पर आ सकती है, क्योंकि आपके घर में आज स्वादिष्ट भोजन बन सकता है। उपाय के तौर पर आज के दिन मांस, मदिरा, हिंसा, परपीड़ा, निंदा आदि का त्याग करें। शुभ अंक है सात और शुभ रंग है क्रीम और सफेद। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब बारी है कुंभ राशि की। सेहत पर गौर करने की आपको जरूरत है। आपकी लगन और मेहनत पर लोग गौर करेंगे और आज इसके चलते आपको कुछ वित्तीय लाभ भी मिल सकता है। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मौज मस्ती करें। आज के दिन अपने प्रिय की भावनाओं को समझें। इस राशि वालों को आज खुद के लिए काफी समय मिलेगा। इस समय का उपयोग आप अपने शौकों को पूरा करने में भी कर सकते हैं। अगर आप कोई किताब पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, या कोई अपना पसंदीदा म्यूजिक सुनना चाहते हैं तो सुन सकते हैं। अगर आप अपने जीवन साथी से स्नेह की आशा रखते हैं तो यह दिन आपकी आशाओं को पूरा कर सकता है। अपने घर से बाहर निकलें और जो है निकलते समय थोड़ा सा ध्यान रखें, चोट आदि लगने की संभावना है। जो भी जरूरी सामान है एक बार उसको जरूर चेक कर लें। उपाय के तौर पर काले व सफेद मोतियों की माला गले में आज धारण करें। शुभ अंक है पांच और शुभ रंग है हरा और फिरोजी। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। अब सबसे आखिर में बात करेंगे मीन राशि वालों की। दिन की शुरुआत आप योग, ध्यान आदि से कर सकते हैं। ऐसा करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा और सारे दिन आप में ऊर्जा रहेगी। खर्चों में हुई अप्रत्याशित बढ़ोतरी आपके मन की शांति को भंग करेगी। जीवन साथी के साथ खरीदारी मजेदार रहेगी, इससे आप दोनों के बीच की समझ में भी इजाफा होगा। प्यार के मामले में आज आप गलत समझे जा सकते हैं। वहीं जीवन साथी के साथ वक्त बिताने के लिए आज आप ऑफिस से जल्दी निकल सकते हैं, लेकिन रास्ते में अत्यधिक जाम की वजह से आप ऐसा कर पाने में समर्थ नहीं हो पाएंगे। आपके जीवन साथी की ओर से मिला कोई खास तोहफा आपके खिन्न मन को भी खुश करने में मददगार रहेगा। अपने सामर्थ्य से ज्यादा काम करना आज आपके लिए नुकसानदेह है, तो जितनी बॉडी अलाउ करे उतना ही काम करें। उपाय के तौर पर बाहर जाते समय केसर या हल्दी का तिलक मस्तक पर जरूर लगाएं। शुभ अंक है दो और शुभ रंग है सिल्वर और सफेद। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से चार स्टार। तो दोस्तों, अभी तक हमने जाना आपका राशिफल, सभी बारह राशि के जातकों का राशिफल क्या है और आज व्रत क्या है। आज व्रत है संकष्टी चतुर्थी। जाते जाते थोड़ी इंफॉर्मेशन आपको और देते हैं। जो भी व्यक्ति, नारी या पुरुष, संक्रांति पर व्रत रखना चाहते हैं उसे एक दिन पहले केवल एक बार भोजन करना चाहिए। जिस दिन संक्रांति हो उस दिन प्रातःकाल उठकर दांतों को अच्छे से साफ करें, स्नान करें, उपासक अपने स्नान के पानी में तिल अवश्य मिला लें। इस दिन दान धर्म करने की भी मान्यता है, इसीलिए स्नान के बाद ब्राह्मण को अनाज, फल आदि दान करना चाहिए। इसके बाद उसे बिना तेल का भोजन करना चाहिए और अपनी यथाशक्ति दूसरों को भी भोजन देना चाहिए। संक्रांति, ग्रहण, पूर्णिमा और अमावस्या जैसे दिनों पर गंगा स्नान को महापुण्यदायक माना गया है। माना जाता है कि ऐसा करने पर व्यक्ति को ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। देवी पुराण में यह कहा गया है कि जो व्यक्ति संक्रांति के पावन दिन पर भी स्नान नहीं करता वह सात जन्मों तक बीमार और निर्धन रहता है। तो बहुत सारी जानकारी आज आपको हमने इस वीडियो में दे दी, रोमांचक जानकारियां जो आपके लिए नई होंगी और जिसको जानकर, जिसको इस्तेमाल करके आप अपने आने वाले समय को बेहतरीन बना सकते हैं। तो वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। मिलेंगे आपसे कल एक नई वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और किसी का दिल मत दुखाइए। नमस्कार।